तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं मेरे यूके के एक्सपीरियंस के बारे में। मुझे यहाँ पे आए हुए छः महीने हो गए, मेरी जॉब लगी थी जेपी मॉर्गन में एज अ Data Engineer. तो छः महीने हो गए, अच्छा खासा एक्सपीरियंस हो गया है मेरे पास। तो मैं सोच रहा हूँ कि मैं आप लोगों से अपना एक्सपीरियंस शेयर करूँ, जैसे कि यहाँ पे Work Life Balance कैसा है, यहाँ पे जो कंपनीज होती हैं वहाँ पे वर्क कल्चर कैसा होता है, इंडिया से कैसे डिफरेंट है, यहाँ पे कॉस्ट ऑफ लिविंग कैसा है, यानी आपको जो महीने की Salary मिलती है उसमें कितना खर्च हो जाता है, कितना आप बचा पाते हो, कितना घर पे भेज पाते हो, कितनी Savings हो जाती हैं, यानी Salary वगैरह के बारे में भी बात करेंगे। और ओवरऑल एक्सपीरियंस कैसा है, इंडिया से बेटर है या फिर कुछ इम्प्रूवमेंट की गुंजाइश है या फिर बेटर नहीं है, उन सभी टॉपिक्स पे हम बात करेंगे इस वीडियो में। तो ओवरऑल मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस रहने वाला है। तो वो लोग जो यूके आना चाहते हैं या फिर इंडिया से बाहर जाना चाहते हैं उनके लिए थोड़ी सी इंपॉर्टेंट वीडियो होगी, क्योंकि मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस है। तो कहीं ना कहीं आप लोग बाहर जाते हो तो सेम चीज़ एक्सपीरियंस करते हो, तो पहले से अगर आपको पता रहता है तो वो चीज़ें आपको डिसीजन लेने में कि मुझे बाहर जाना चाहिए या फिर नहीं जाना चाहिए, इसमें बहुत हेल्पफुल हो सकता है। दोस्तों सबसे पहले हम बात करते हैं वर्क कल्चर के बारे में, work ethics and Work Life Balance के बारे में, क्योंकि ये तीन टर्म ऐसे हैं, अगर आपकी कंपनी में वर्क एथिक्स नहीं अच्छा, वर्क कल्चर अच्छा नहीं है या फिर Work Life Balance नहीं है, तो आप बहुत ज़्यादा मेंटल हेल्थ से सफ़र करते हो और इस वजह से आपको कितनी भी Salary मिल रही हो, कितना भी अच्छा काम हो, आप अच्छे से परफॉर्म नहीं कर पाते हो। तो मेरा ये एक्सपीरियंस रहा है, अगर मैं इंडिया को यूके से कंपेयर करूं, हालांकि मैंने इंडिया में ढाई साल तक काम किया भारती एयरटेल में और बहुत बुरा एक्सपीरियंस नहीं रहा मेरा, लेकिन देयर इज सम डिफरेंस। जो वर्क कल्चर है इंडिया में, वहां पे मैंने ये देखा कि लोग आपकी टाइम की वैल्यू नहीं करते हैं। आप थोड़ा सा एक्स्ट्रा एफर्ट देते हो उसकी कोई वैल्यू नहीं होती है, या फिर लोग वीकेंड्स पे आपको कॉल कर देते हैं, या फिर आप हॉलीडे पे हो आपको कॉल जाती है। जबकि यहाँ पे मैंने ऐसा कुछ भी एक्सपीरियंस नहीं किया। यानी अगर मेरा सैटरडे संडे है तो कंप्लीटली मैं उसको एंजॉय करता हूँ। आज तक कभी भी सैटरडे संडे पे मैंने कंपनी के लिए काम नहीं किया। यहाँ तक कि ऑफिस आवर्स के बाद कभी मुझे कंपनी से किसी भी बंदे का कॉल नहीं आया कि ये इशू आ रहा है, इसमें आप मेरी हेल्प कर दो या फिर इस काम को आप कर लो। नहीं, जितना टाइम मिला है जैसे करना है वैसे मैं आराम से करूंगा। लेकिन इंडिया में मैंने ये देखा कि हमें वीकेंड्स पे भी काम करना पड़ता है। आप फ्रेशर हो या फिर एक्सपीरियंस हो, डजेंट मैटर। हालांकि मेरे को यहाँ पे छः महीने तक काम करते हुए हो गया, लेकिन ऐसा कुछ भी एक्सपीरियंस नहीं किया हूँ। वर्क एथिक्स भी यहाँ पे काफ़ी अच्छा है, लोग जेन्युइनली लाइक एक दूसरे को अप्रिसिएट करते हैं और लाइक रिस्पेक्ट करते हैं। आप बहुत जूनियर हो या फिर बहुत सीनियर हो, यहाँ पे लाइक ओवरऑल चीज़ें मुझे अच्छी लगी। हालांकि इंडिया में ये चीज़ें बुरी नहीं है, वर्क एथिक्स कंपनी पे डिपेंड करता है, आपके मैनेजर पे डिपेंड करता है, टीम पे डिपेंड करता है, तो ये कंपनी टू कंपनी चीज़ें वेरी करती हैं।
Work Life Balance मुझे यहाँ पे बहुत अच्छा लगा। यहाँ पे लाइक जितने आवर्स आपको काम करने हैं उस आवर्स के बाद आपको कोई डिस्टर्ब नहीं करता है। इसकी वजह मुझे एक चीज़ लगती है जो मैंने फील किया वो ये है कि यूके में या फिर जो भी ऐसी डेवलप्ड कंट्रीज होती हैं वहाँ पे जो वेज का सिस्टम होता है वो गवर्नमेंट डिसाइड करती है कि आपको पर आवर इतने पैसे मिलने वाले हैं। इसलिए लोग यहाँ पे आपके जितने भी टाइम होता है काम करते हो उसको अप्रिशिएट करते हैं और उसकी वैल्यू होती है। लाइक आप एक घंटे काम कर रहे हो तो उसकी वैल्यू है, यानी एक घंटे का आपको उतना पैसा मिलना चाहिए। जबकि इंडिया में ऐसा नहीं है। इंडिया में किसी को बहुत कम पैसा मिल रहा है, किसी को बहुत ज़्यादा मिल रहा है। जैसे यूके में एक कारपेंटर भी एक सॉफ्टवेयर इंजीनियर से अधिक कमाता है, लेकिन इंडिया में ऐसा नहीं है। तो इंडिया में टाइम की वैल्यू उतनी ज़्यादा नहीं करते हैं लोग। ये मुझे एक ऐसे डिफरेंस लगा वर्क कल्चर में और Work Life Balance में। तो अगर आप ऐसा देख रहे हो कि आपको लाइफ में Work Life Balance बहुत अच्छा चाहिए, आपको ऐसी कंपनी में काम करना है जहाँ पे Work Life Balance बहुत अच्छा हो, तो मैं आपसे बोलूँगा आप यूरोपियन कंट्रीज में जाओ। यहाँ पे Work Life Balance मेरे हिसाब से, मेरे एक्सपीरियंस से बहुत अच्छा होता है। दोस्तों वीडियो को कंटिन्यू करने से पहले आपको बताना चाहता हूँ क्रायो के बारे में। क्रायो दुनिया का पहला experiential learning and upskilling platform है जो खास तौर पे डिजाइन किया गया है एस्पायरिंग डेवलपर्स के लिए। दोस्तों अगर हम बात करें क्रायो के बारे में तो क्रायो पे आपको लर्न बाय डूइंग अप्रोच से प्रैक्टिकल स्किल्स सिखाई जाती हैं। इनका कोर्स करिकुलम जो है पूरा एक्सपीरियंस बेस्ड है। आप चीज़ों को बिल्ड करते हो और उन चीज़ों को बिल्ड करके आप टेक्निकल स्किल्स को सीखते हो। और दोस्तों आपको जो यहाँ पे मेंटर्स मिलते हैं वो भी बहुत अच्छी अच्छी कंपनीज में, जो लीडिंग कंपनीज हैं उनमें काम कर रहे होते हैं, जैसे गूगल है, माइक्रोसॉफ्ट है, अमेजन है, वॉलमार्ट है। तो वो आपको बहुत अच्छे से ट्रेन कर पाते हैं। और दोस्तों सबसे अच्छी बात, क्रायो ने अभी तक 1300 से भी ज़्यादा स्टूडेंट्स का करियर ट्रांसफॉर्म किया है जो कि वेरियस बैकग्राउंड से थे और उनको हज़ार से भी ज़्यादा कंपनीज में जॉब मिला है। जैसे कि यूनिकॉर्न्स लाइक क्रेड है, अर्बन कंपनी है, नो ब्रोकर है, फार्मेजी है, मीशो है और बहुत अच्छे अच्छे यहाँ पे hyper growth startups and soonicorns जो कि अभी यूनिकॉर्न्स बनने वाले होते हैं वैसी कंपनी भी हायर करती हैं, जैसे जंबोटेल है, निंजा कार्ट है, एथर है। और यहाँ पे ग्लोबल एमएनसीज भी हायर करती हैं जैसे Walmart, Deloitte, Microsoft, Amazon, IBM और बहुत सारी कंपनीज यहाँ से हायर करती हैं। तो दोस्तों क्रायो का एक प्रोग्राम है जो कि Fellowship प्रोग्राम है इन Software Development, उसको जरूर से चेक करना अगर आप एक सॉफ्टवेयर डेवलपर बनना चाह रहे हो। तो यहाँ पे आपको सीखने को मिलता है डिफरेंट जो टेक्निकल स्किल्स हैं उनको प्रैक्टिकल करके। तो क्रायो डॉट do का प्रोग्राम जरूर से चेक करना जो इनका Fellowship प्रोग्राम है Software Development में।
प्रोग्राम बहुत बेहतर है, इसके बारे में जाओ चेक करो, कमेंट्स में और डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक दिया हुआ है। प्रोग्राम को चेक करना, उसके कोर्स करिकुलम को चेक करना, क्या-क्या उनकी ऑफरिंग है वो चेक करना। अब हम वीडियो को फिर से कंटिन्यू करते हैं। दोस्तों अब हम बात कर लेते हैं कि इंटरव्यू प्रोसेस क्या होता है। देखो हालांकि मैंने इस पे वीडियो बना रखी है, एक बहुत कंप्लीट एक्सप्लेन्ड वीडियो बना रखी है मेरी जॉब कैसे लगी थी यहाँ पे। लेकिन अगर इंटरव्यू प्रोसेस, एप्लीकेशन प्रोसेस के बारे में बात करूँ तो बहुत सिंपल होता है, बहुत ऐसे डिफिकल्ट जैसा नहीं होता है। आप कंपनीज का जो करियर पोर्टल है वहाँ पे अप्लाई करो, तीन से चार राउंड इंटरव्यू होता है, उसमें टेक्निकल होता है, एचआर राउंड होता है, बिहेवियरल होता है, मैनेजर राउंड होता है। सारी चीज़ें मैंने डिस्कस कर रखी है उस वीडियो में। और सिंपली आपको जॉब मिल जाती है और जो कंपनीज होती हैं वो आपके वीज़ा का पूरा खर्चा उठाती हैं, वो आपको वीज़ा प्रोवाइड करती हैं। हालांकि बहुत सारी कंपनीज आपको एयर टिकट भी देती हैं, बहुत सारी नहीं देती हैं, इट डिपेंड्स कौन सी कंपनी है वो दे रही है नहीं दे रही है, बट वीज़ा वो लोग प्रोवाइड करते हैं आपको और यहाँ पे आप आके आराम से जॉब कर सकते हो। अब हम बात करते हैं जो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और बहुत सारे लोग मुझसे पूछते भी रहते हैं कि कॉस्ट ऑफ लिविंग क्या है। लाइक like, आप महीने का जितना कमाते हो उसमें से कितना खर्च हो जाता है और कितना आप सेव कर पाते हो। देखो हम इंडिया से बाहर क्यों आए हैं कि हम कुछ पैसे कमा सकें, कुछ पैसे सेव कर सकें, फ्यूचर के लिए कुछ अच्छा कर सकें, फैमिली के लिए कुछ अच्छा कर सकें। और यहाँ आने के बाद भी आप ये सारी चीज़ें बहुत अच्छा नहीं कर पा रहे हो तो शायद आप सही जगह पे नहीं हो। तो देखो कॉस्ट ऑफ लिविंग की बताऊं मैं कि पर महीने मेरा कितना खर्चा होता है। तो जिस रूम में मैं अभी वीडियो बना रहा हूं ये एक घर है जिसमें तीन रूम हैं, एक किचन है, एक वॉशरूम है। तीन लोग रहते हैं, हम तीनों इंडियन हैं। और मेरे रूम का जो मंथली रेंट है वो 700 पाउंड है, यानी सत्तर हजार के आसपास। तो केवल एक रूम का shared kitchen and shared washroom का मैं सेवेंटी थाउजेंड पर मंथ केवल रेंट देता हूं। तो ये हो गया मेरे रूम का रेंट। इसके बाद क्या-क्या खर्चे होते हैं, तो इसके बाद जो मेजर खर्चा होता है वो होता है मेरे ग्रोसरी का। तो ग्रोसरी इतना ज़्यादा महंगा नहीं होता है यहाँ पे, यहाँ पे महंगा है आपके रहने का रेंट। बाकी ग्रोसरी मेरा 150 पाउंड के आसपास आराम से हो जाता है, मतलब उसमें बाहर भी एक दो बार खा लिया वो भी इंक्लूड करके, तो 150 पाउंड मतलब 15,000 के आसपास में आराम से बढ़िया आप खा सकते हो, मतलब बहुत आराम से भरपूर एक अकेले बंदे का हो जाएगा, 150 में आराम से हो जाएगा। इसके बाद मेरा एक्स्ट्रा खर्चा आता है मेरे फ़ोन का रिचार्ज। हालांकि लैंडलॉर्ड ने इस घर में वाईफाई दे रखा है, लेकिन फ़ोन का रिचार्ज कराना पड़ता है जो मेरे को 10 पाउंड पड़ता है। इसके बाद मुझे ट्रांसपोर्ट का खर्चा लेना पड़ता है क्योंकि मैं सिटी सेंटर से थोड़ी दूर रहता हूँ और मेरे को महीने का 56 पाउंड यानी साढ़े पाँच हज़ार रुपये के आसपास पड़ जाता है। तो मेरा ओवरऑल खर्चा अगर मैं बताऊं, मोटा मोटा खर्चा बताऊं तो 1000 पाउंड मंथली, मतलब बीच में एक दो बार बाहर जाके खा लिए, ऑफिस जाते हैं तो कभी-कभी बाहर चले जाते हैं खाने, तो महीने में एक दो बार तो ऐसे खा ही लेते हैं, तो वो 15-30 पाउंड ऐसे करके हो जाता है।
तो मेरा मंथली अगर खर्चा मैं बताऊं आप लोगों से तो ये अप्रॉक्स वन थाउजेंड पाउंड हो जाता है, मतलब एक लाख के आसपास मेरा महीने का खर्चा हो जाता है यहाँ पे आराम से। दोस्तों अब हम बात करते हैं सैलरी के बारे में। मैंने अपना एक्सपेंस बता दिया, महीने का वन थाउजेंड पाउंड मेरा एक्सपेंस होता है। अब सैलरी के बारे में बात करते हैं। हालांकि मैं अपनी सैलरी रिवील नहीं कर सकता, थोड़ा सा कॉन्फिडेंशियल होता है, लेकिन मैं आपको ऑन एंड एवरेज चीज़ें बता रहा हूँ। जो यहाँ पे बच्चे एज अ फ्रेशर जॉब लेते हैं सॉफ्टवेयर इंडस्ट्री में, यहाँ से मास्टर्स किए हुए हों या फिर इंडिया से आ रहे हों एज अ Software Engineer, उनकी ऑन एन एवरेज सैलरी जो होती है वो 40, 45, 50 के आसपास होती है। तो इस सैलरी में आपको महीने का जो पर मंथ आपका सैलरी आता है टैक्स वगैरह कट के, क्योंकि टैक्स यहाँ पे बहुत ज़्यादा कटता है, अराउंड 40% टैक्स जाता है आपका, तो आपका जो मंथली सैलरी होता है वो 2700 टू 3000 हो सकता है, मतलब अराउंड 3 लाख रुपए आपको महीने का मिलता है यहाँ पे, अगर आप फ्रेशर यहाँ पे ज्वाइन करते हो तो, यानी आपने मास्टर्स किया या फिर इंडिया से एज अ फ्रेशर यहाँ पे जॉब लेकर आ रहे हो तो आपको महीने का लगभग 3 लाख रुपए पर मंथ यहाँ पे सॉफ्टवेयर इंडस्ट्री में आराम से मिल जाएगा, जिसमें से आपका 1 लाख रुपए मान के चलो, आप बहुत मिनिमम खर्चा भी कर रहे हो तो 1 लाख रुपए मान के चलो महीने का खर्च हो जाता है। तो आप मेरे हिसाब से ऑन एन एवरेज पर महीने 2 लाख रुपए आराम से सेव कर पाते हो यहाँ पे। एक चीज है जो आप इंडिया में खो रहे हो, जो फीलिंग्स हैं आपकी, जो आपके पेरेंट्स से जुड़ी हुई हैं, जो आपके बहन भाइयों से जुड़ी हुई है, जो चीज़ें आप खो रहे हो उसकी वैल्यू अगर देखें और जो यहाँ पे आप पा रहे हो उसकी वैल्यू आप देखें, तो यहाँ पे जो पा रहे हो, जो खो रहे हो उसके सामने कुछ नहीं है। मैंने देखो, मैं अपने एक्सपीरियंस से नहीं बोल रहा हूँ ये, क्योंकि अभी जो इस फेज में मैं हूँ, इस फेज में मेरे को बस दिख रहा है मैं अच्छा पैसा कमा लूँ, अपने घर वालों को हेल्प कर दूं, अच्छा घर ले लूं, लाइफस्टाइल में अपनी अच्छी कर लूं, तो मैं उन चीज़ों को इग्नोर कर दे रहा हूं, मेरे लिए वो इतनी इंपॉर्टेंट नहीं है। लेकिन जब मैं बात करता हूं उन लोगों से जो यहाँ पे 15-20 साल से हैं, वो यही कहते हैं यार कि मैंने जो खोया है उसकी भरपाई मैं कितना भी कमा लूं नहीं कर पाऊंगा। तो ये चीज़ होती है। तो जब भी आप किसी दूसरी कंट्री में जाते हो तो उसके फायदे भी हैं, कहीं ना कहीं उसके नुकसान भी हैं। तो ये चीज़ आप बहुत अच्छे से समझ लेना, लाइक लाइफ इतनी भी इजी नहीं है। आप यहाँ पे आ जाते हो, आपको एक महीने दो महीने बहुत अच्छे लगते हैं, जेन्युइनली मैं बहुत ऑनेस्टी के साथ आपको बोल रहा हूँ, आपको कितनी भी सैलरी मिल रही हो, 3 लाख 4 लाख 5 लाख, कितनी भी सैलरी मिल रही हो, आपको एक महीना अच्छा लगता है, 2 महीने अच्छा लगता है, 3 महीने अच्छा लग सकता है, फिर आपको मतलब पैसा नहीं दिखता है, फिर फिर ऐसा लगता है कि मैं अपनी मम्मी पापा के साथ रहता, अपनी फैमिली के साथ रहता तो ज़्यादा खुश रहता मैं।
तो मेरा कंक्लूजन ये रहता है, मैं क्या सोचता हूँ अपने बारे में, मेरे फ्यूचर प्लान्स कैसे हैं कि I will stay here for some time, मैं कुछ पैसे कमाऊंगा, पैसे जोड़ के अपना घर, बहनों की शादियाँ कर लूँगा, अपनी भी शादी कर लूँगा, लाइफस्टाइल थोड़ी अच्छी हो जाए तो then I will return to India. तो मैंने ऐसा नहीं सोचा कि मेरे को इंडिया के बाहर सेटल होना है, मेरे को इंडिया में ही सेटल होना है, मम्मी पापा के साथ रहना है। तो अभी मैं बाहर हूँ, इसका मतलब ये है कि मैं केवल पैसे कमाने के लिए बाहर हूँ। मेरा कोई भी ऐसा नहीं है कि मुझे ग्लोबल एक्सपोजर चाहिए या फिर लोगों से, दुनिया से मिलना है, भाई ऐसा कुछ नहीं है मेरा। और आप भी अगर सेम चीज़ फील कर रहे हो जैसा मैं फील कर रहा हूँ, तो आप भी बाहर आओ, पैसे कमाओ, घर बनाओ, शादी करो, थोड़ा सा लाइफस्टाइल अच्छा कर लो, फिर इंडिया रिटर्न कर जाओ। तो ये मेरा थोड़ा सा एक्सपीरियंस रहा। I hope आपको चीज़ें समझ में आई हो। देखो मैंने कोई स्क्रिप्टिंग वगैरह नहीं करी थी, जो मैं फील किया, जो मैं फील करता हूँ, जो मेरा एक्सपीरियंस है वो चीज़ मैं आप लोगों से शेयर कर दिया। आप लोग कमेंट करके बताना आप लोग क्या सोचते हो इंडिया से बाहर जाके जॉब करने में या फिर सेटल होने में, लाइक क्या सही है, कैसे करना चाहिए, नहीं करना चाहिए, इसके बारे में थोड़ा सा आप कमेंट करके ज़रूर से बताना। और ज़रूर से कमेंट करना कि आप कैसी वीडियोस देखना पसंद करोगे। हालांकि मैं वीडियोस के बीच में बहुत गैप कर दे रहा हूँ, लेकिन हाँ मैं कोशिश करूंगा कि कुछ कुछ वीडियो लेकर आता रहूँ, महीने में चार पांच ऐसे वीडियोस तो कर ही लूँ कम से कम। तो आप लोग कमेंट करके ज़रूर से बताना। तो गाइज I hope आपको वीडियो पसंद आई हो। Thank you so much.